Welcome है आपका आज की इस वीडियो में और I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे और संडे को एंजॉय जो है आप कर रहे होंगे। और आज क्या कुछ अपडेट्स आ रही हैं, सारी अपडेट आपके साथ कवर करेंगे और क्या कुछ मार्केट के एक्शन है, ठीक है। और आपको पता है मार्केट के जो एक्शन चल रहे हैं उन्नीस हज़ार तीन सौ चार सौ पे जो है Bitcoin ट्रेड कर रहा है और ज़्यादा कोई मूवमेंट नहीं है, वॉल्यूम नहीं आ रहा है अभी फ़िलहाल, है ना। उन्नीस हज़ार चार सौ बाईस पे चल रहा है और nine hundred forty billion dollar पे जो है यहाँ पे पूरा Crypto Market कैप चल रहा है। हल्की सी मार्केट डाउन है और अगर हम Bitcoin के लेवल देखें तो बीस हज़ार से Bitcoin आके अटक गया है। कहाँ पे? उन्नीस हज़ार दो सौ, तीन सौ से लेके पाँच सौ, बस इसी प्राइस के अंदर जो है मूव कर रहा है। और जो नेक्स्ट वीक होने वाला है वो इम्पोर्टेंट वीक होने वाला है। कल से क्या कुछ रहता है, कितना वॉल्यूम आता है मार्केट के अंदर, क्या Bitcoin फिर से ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर कल टच कर पाएगा कल परसों, ठीक है। अभी फ़िलहाल वीकेंड के ऊपर ज़्यादा कोई वॉल्यूम नहीं है मार्केट में। थर्टीन सिक्सटीन डॉलर पे अगर आप देखो इथीरियम आ चुका है। अगर हम बी एन बी बात कर लें टू सेवेंटी सेवन डॉलर पे इसके प्राइस आ चुके हैं। काफ़ी अच्छा ड्रॉप हुआ है, जो एक हैक हुआ उसकी वजह से ड्रॉप हुआ प्राइस, और थोड़ा सा मार्केट ने भी यहाँ पे बी एन बी के प्राइस में नमी लेके आया है, है ना। तो एक्स आर पी रिपल अगर आप देखो ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी वन है। तो सभी कॉइन्स के अंदर जो है हल्का फुल्का जो है Bitcoin के साथ साथ करेक्शन हमको देखने को मिल रहा है। Bitcoin जब तक बड़ी छलांग नहीं लगाएगा, बड़ा जंप नहीं लगाएगा, मार्केट के अंदर ऑल्ट कॉइन्स के अंदर एक अच्छी रैली नहीं आ सकती, है ना। तो अगर आप देखो हल्का फुल्का करेक्शन सभी कॉइन्स में। अगर हम shiba inu की भी बात करते हैं तो इलेवन ज़ीरो फाइव पे जो है इसकी सीरीज़ चल रही है और इलेवन पे ही इसने खुद को मेंटेन कर रखा है। टेन नाइन्टी वन पे भी गया है लो और इलेवन ट्वेल्व का हाई है और सेवनटीन लाख एटी सिक्स थाउजेंड लोगों की नज़र में shiba inu पहुंचने वाला है। और चार्ट अगर आप देखोगे ज़्यादा कोई मूवमेंट नहीं है। अगर हम यहाँ पे ट्रेडिंग वॉल्यूम की बात करें तो थर्टी सिक्स परसेंट यहाँ पे जो है ट्रेडिंग वॉल्यूम चल रहा है रेड में, मतलब थर्टी नाइन परसेंट और सिक्स बिलियन डॉलर का मार्केट कैप बना हुआ है अभी तक shiba inu का। ये काफ़ी पॉजिटिव सिग्नल है कि सिक्स बिलियन डॉलर का मार्केट लेके बैठा है अभी तक shiba inu और फोर्टीन पे स्टेबल है shiba inu की रैंक। तो ये कुछ आज संडे को मार्केट के जो है हाल चल रहे हैं और थोड़ा सा मोमेंटम जो है नेक्स्ट वीक आता हुआ हमको दिखेगा, ठीक है। तो सबसे पहले आज इस वीडियो में हम बात करेंगे तेरह October की और थर्टीन October इतना इम्पोर्टेंट क्यों है। अगर आप देखोगे यहाँ पे schedule for releases for the consumer price index CPI data जो है फिर से यहाँ पे आने वाला है और सितंबर मंथ का ये जो डेटा है ये आएगा तेरह October को और तेरह October को eight thirty A M U S timing की अगर आप देखोगे एट थर्टी ए एम की है, है ना। मतलब ये जो डेटा आप देख रहे हो थर्टीन October वाला, ठीक है। पिछला जो है बढ़ के आया था जो हमने सितंबर में देखा उसकी वजह से मार्केट क्रैश हुआ था, लेकिन ये जो October वाला है 13 October को। तो 13 October इवनिंग में 6 पीएम जो है इंडियन टाइम रहेगा। और देखो पिछला डेटा आया था, बढ़ के आया था 8.1 या उससे नीचे एक्सपेक्टेड था, उससे नीचे नहीं आया, ना ही 8.1 आया, 8.3 परसेंट आया। तो इस बार चांसेस नहीं है कि डेटा बढ़ के आएगा। अगर डेटा यहाँ पे फिर से बढ़ के आता है, इन्फ्लेशन फिर से बढ़ के आता है, तो मार्केट के लिए ये वाली डेट भी वॉलेटाइल वाली डेट होगी, ठीक है। और अगर डेटा कम आता है, C P, C P I data जो इन्फ्लेशन डेटा है, C P I inflation data जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, अगर इसके नंबर कम आते हैं, है ना, जितना एक्सपेक्टेड है या उससे भी कम आते हैं, तो मार्केट के लिए बुलिश सिग्नल होगा और Bitcoin 1000, 2000, 3000 भी ऊपर जा सकता है, ठीक है। मतलब इतना भी प्राइस इंक्रीज हो सकता है क्योंकि अक्टूबर मंथ है, तो ये कहीं ना कहीं एक सिग्नल मिल जाएगा मार्केट के लिए बुलिश। और अगर ये डेटा जो है 13 October को जो डेटा आने वाला है, अगर कम आया तो मार्केट मार्केट बुलिश मोड में भी जा सकती है, और अगर फिर से बढ़ के आया तो मार्केट डाउन भी जा सकती है। और इस बार जो एक्सपेक्टेड है, क्योंकि पिछली बार बढ़ के आया था, तो इस बार कहीं ना कहीं थोड़ी सी राहत ज़रूर मिलेगी, क्योंकि इंटरेस्ट रेट को भी इन्होंने फिर से हाइक किया है, मतलब हाइक करते जा रहे हैं, तो अब भी इन्फ्लेशन कंट्रोल नहीं होगा, अब भी नंबर बढ़ के आएगा, तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। लगातार यहाँ पे इंटरेस्ट रेट को भी बढ़ा रहे हैं, लेकिन फिर भी इन्फ्लेशन नहीं हो रहा कंट्रोल। तो इस बार जहाँ तक एक्सपेक्टेड है डेटा कम आएगा, ठीक है। और जो भी डेटा आएगा सबसे पहले Telegram Channel पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो 13 October का वेट कीजिए, इसलिए कह रहे थे नेक्स्ट वीक बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। तो 13 October को मार्केट बुलिश मोड में भी जा सकता है, डिपेंड करता है कितना नंबर आता है, ठीक है। जो भी आएगा टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन ज़रूर कर लेना। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है रॉबर्ट कियोसाकी। आपको पता है पिछले कुछ टाइम से काफ़ी इनके ट्वीट आ रहे हैं और ये कह भी रहे हैं कि Bitcoin को बाय करें इस टाइम पे, क्योंकि आने वाले टाइम में जो इकोनॉमिक क्रैश की जो बात की थी इन्होंने वो भी यहाँ पे आ, सामने रखी। तो काफ़ी टाइम से यहाँ पे कह रहे हैं कि Bitcoin में सही टाइम है इन्वेस्टमेंट करने का, गोल्ड, सिल्वर, Bitcoin. और Robert Kiyosaki explain why he he buy Bitcoin citing pension fund and inflation. तो चाहे पेंशन फंड्स की बात कर लीजिए, बॉन्ड्स की बात कर लीजिए, इन्फ्लेशन, सब चीज़ें क्या हो रही हैं ये, तो कहीं ना कहीं एक चीज़ आप क्लियरली समझ लो कि रॉबर्ट कियोसाकी जो रिच डैड पुअर डैड के ऑथर हैं वो काफ़ी पॉजिटिव और काफ़ी बुलिश हैं Bitcoin को लेके। और जो भी इन्होंने ये चीज़ें कही हैं कि 2023 में जो है डॉलर का क्रैश होगा, है ना, जनवरी से डॉलर क्रैश होना शुरू होगा, और अगर डॉलर क्रैश होगा तो मार्केट के लिए अच्छा सिग्नल होगा और 2023 में मार्केट ऊपर जाना शुरू कर सकता है, ठीक है। क्योंकि कहीं ना कहीं जो ये सिग्नल्स हैं, डॉलर क्रैश होगा तो ये तो सिग्नल है मार्केट के ऊपर जाने का कि अब मार्केट का टाइम आ गया, बहुत कर लिया इन्होंने सब कुछ, इन्फ्लेशन ये सब चीज़ें अब कम होने वाली हैं आने वाले टाइम में, है ना, और कम होना ही पड़ेगा क्योंकि अब जो टाइम आने वाला है, अब जो साइकिल आने वाली है वो बुलिश साइकिल आएगी, वो भी मार्केट की, Crypto Market की, ठीक है। तो यही सब चीज़ें हैं, रॉबर्ट कियोसाकी भी ये काफ़ी टाइम से एक्सप्लेन कर रहे हैं, है ना। नेक्स्ट अपडेट है Coinbase expand its services in Australia via two new crypto features. तो कॉइनबेस भी अब जो है यहाँ पे अपनी सर्विसेज को एक्सपेंड कर रहा है ऑस्ट्रेलिया में, और Coinbase introduce pay ID and retail advance trading to Australian based customer to grant them additional cryptocurrency services. तो यहाँ पे पे आईडी और रिटेल एडवांस ट्रेडिंग, तो कुछ ऐसे दो फीचर यहाँ पे जो है लेके आया है ऑस्ट्रेलियन यूज़र्स के लिए, और more crypto options for Aussies, है ना। तो कहीं ना कहीं एक्सपेंड कर रहा है अपनी सर्विसेज को कॉइनबेस ऑस्ट्रेलिया में, नए फीचर लॉन्च किए हैं। नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पे पेपाल की तरफ से, new PayPal policy lets firm fine user to two thousand five hundred dollar for spreading misinformation. तो एक तरह से समझ लीजिए कि पेपाल की तरफ से कहीं ना कहीं एक बैड अपडेट है और बहुत सारे लोग इस अपडेट को खुश नहीं है, है ना। Twitter पे भी इस टाइम पे पेपाल ट्रेंड हो रहा है और एक नई पॉलिसी लेके आया है पेपाल अपने, अगर आप देखेंगे a new PayPal user policy that permit the company to fine users $2,500 for spreading misinformation has caused quite a stir on social media platforms. तो कहीं ना कहीं मिस इन्फॉर्मेशन को लेके जो है यहाँ पे अगर कोई स्प्रेड करता है मिस इन्फॉर्मेशन तो यहाँ पे फाइन किया जाएगा $2,500, है ना। तो कहीं ना कहीं बहुत सारे यूज़र अगर आप Twitter पे देखेंगे तो बहुत सारे यूज़र इस टाइम पे पेपाल अकाउंट को बंद भी कर रहे हैं, है ना। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे फ़ाइन है इस पॉलिसी के अंदर कि इतना यहाँ पे जो है फ़ाइन किया जाएगा मिस इन्फॉर्मेशन के लिए। वो 2500 डॉलर एक बहुत अच्छा और बड़ा अमाउंट होता है, ठीक है। तो देखते हैं ये पॉलिसी अब कैसा फ्यूचर ले लेके आती है पेपाल के लिए और लोग कितना यहाँ पे जो है इस टाइम पे तो Support नहीं मिल रहा है, है ना।
नेक्स्ट अपडेट है 100 billion SHIB grab by whale after this major milestone of SHIB. तो एक और यहाँ पे बाइंग होती हुई वेल्स की तरफ से, तो बिल्कुल this whale has bought 100 billion SHIB inspired by the recent success of Shiba Inu. तो यहाँ पे जो है आपको पता है Shiba एटर्निटी लॉन्च हो चुकी है और whale alert 100 billion SHIB transferred, ठीक है। और Shiba एटर्निटी का कहीं ना कहीं यहाँ पे जो है काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है और ऐसे में वेल्स ने यहाँ पे फिर से ग्रैब किए हैं, है ना, 100 बिलियन शिब कॉइन्स। तो काफ़ी ज़्यादा ट्रांसफ़र कर रही हैं, कभी खरीद रही हैं, कभी सेल कर रही हैं वेल्स, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें इस टाइम पे वेल्स के अंदर हो रही हैं shiba inu को लेके। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है bitgert को लेके। bitgert के सपोर्टर कम्युनिटी कम्युनिटी काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी हो चुकी है bitgert की इस टाइम पे। और ऐसी ही कम्युनिटी यहाँ पे बहुत सारी अपडेट भी सेपरेट करती रहती है। तो B rise is coming on Binance sooner than expected. देखो अपडेट या रूमर कुछ भी आ सकते हैं, लेकिन bitgert जिस तरह की चीज़ें कर रहा है ना, जिस तरह से इसकी लिस्टिंग बैक टू बैक हुई है, तो आने वाले टाइम में Binance के ऊपर भी लिस्ट हो सकती, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। Binance के ऊपर भी लिस्टिंग हो जाएगी और एकदम से ही हो जाएगी। मैं ये नहीं कह रहा इस साल हो जाएगी, लेकिन अगले साल हो सकती है, टाइम लग सकता है, पहले भी हो सकती है, लेकिन हो ज़रूर सकती है। और जिस तरह से कम्युनिटी भी काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव, अगर ये Binance के ऊपर लिस्ट होता है तो काफ़ी अच्छा Support मिलेगा इसको, ठीक है, क्योंकि इतनी ज़ीरो है तो ज़ीरो भी किल करेगा अगर Binance लिस्टिंग होती है। तो आपके क्या व्यूज़ हैं कि bitgert Binance पे इस साल लिस्ट हो सकता है या नहीं हो सकता, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लास्ट एंड फाइनल अपडेट की बात करें तो वो हम बात करेंगे यहाँ पे Bitcoin के टॉप 100 रिचेस्ट Bitcoin एड्रेसेस की। Bitcoin होल्डर्स बोल लीजिए, वेल्स बोल लीजिए या जो भी बोल लीजिए, इन टॉप 100 एड्रेसेस के पास Bitcoin सबसे ज़्यादा है, है ना। कितने बिटकॉइंस हैं इनके पास अगर आप देखोगे, टॉप 100 एड्रेसेस की बात कर ले, टॉप 100 हैं तो सबसे ज़्यादा Bitcoin तो होंगे, ऑब्वियस सी बात है। The top 100 richest Bitcoin addresses hold a total of 29,82,783। पूरे पूरे 30 लाख ही लगा लीजिए, है ना, तो 29 लाख से ऊपर का नंबर है। इतने Bitcoin इन 100 रिचेस्ट Bitcoin एड्रेसेस के पास हैं और इन सब Bitcoin की वैल्यू है 57.9 बिलियन डॉलर। Bitcoin का जितना भी मार्केट कैप है 57-58 बिलियन डॉलर इन टॉप 100 एड्रेसेस का है, रिचेस्ट होल्डर्स का है, ठीक है, क्योंकि इनका अगर आप कंट्रीब्यूशन देखेंगे मार्केट कैप में बिटकॉइन में, तो वो 29 लाख Bitcoin है और सीधा सीधा 57.9 बिलियन डॉलर की इनकी वैल्यू है। तो I hope आज की इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, वहाँ भी अपडेट आपको मिलते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।